असलाम अलाकूम विल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके लिए जबदस से चिकन की शामी कबाब की रिसीपी लेका है जो खाने में जबदस और बहुत मज़े का लगता है बहुत आसान रिसीपी है इस रमजानी से बनाएए इद के लिए फ्रीज में स्टोर करके रखे करते हैं पराना चिकन का शामी कबाब अई स्टार्ट करते हैं पहले कुछ क्रम मसाला लिया है दो सुखी लाल मेच दाल चीनी जीरा 1 टीए स्पून 1 टीए स्पून 1 टीए स्पून काली मिच पॉड़र बड़ी यलाची और लॉंग मसाला का फाइन सा पॉड़र तयार कर ल घ्रिक इस स्पून आप चाहे तो सेम चीज प्रेशर कुटर में भी कर सकते हैं इससे जल्दी गल जाएगा एक गजिए सबसें अब इसमिचों करते हैं अब इसमें टेस्के कोश्टिनी डिट्री एड्ट करेंगे जो गर्म मसाला पीज़के रखना है उसे अब चाहे है तो सब साबूत भी आड्ट कर सकते हैं इन अब को अचिता से मिक्स करते हैं हाorta हगा पाणी याइड कर जाते हैं जब तक चि‌कैन डाल अच्छी तरह से सौय गुल कर लेंगया अच्छी तरह से कुछ आप हाँ चिकैन मैत न दाल । दाल सब अच्छी तरह से गल जाए इससे दो तीन तरह आच करदें इसे कवर करते हैं और सॉफ्ट होने तक कुख कर लेते हैं देखी एदम अच्छी तरह से गल गया है एदम सॉफ्ट हो गया है इसको आप मिक्सी में आप्या तो पीस लेजिए इसका पांटेर में इसका पानी नहीं डालना है बिल्कुल सूखा पैस रहें इस तरह से मिक्सी जार में तालकर पीस लेंगे पीस लिया है वन टूटेबल इस्पून मेरा वाटर लगा है इसमें पीसने में इस तरह से पीस ले रहा है इस तरह से टाइट रहना चाहिए अब वन एग लेंगे और इसे इस तरह से डाल देंगे धनिया पत्ती हरी मिर्च मिर्च टेस के कॉर्डिंग डलीगा पहले से बहुत सारी मिर्च डली भी है वन ओनियन को मैंने चॉप्ट किया वाए महीं उसे अड़ कर देंगे अगर आपको ज्यादा दिन के लिए फ्रीज में से स्टोर करना हो तो प्याज से खराब होने का चांस बन जाता है दो तीन चार दिन तो आराम से चल जागा लेकि ज्यादा दिन के लिए नहीं वन लेमन जूस इसे अड़ कर देंगे अब इन सबको अच्छी तर से मिक्स कर देंगे जबर्दस और बहुत मज़े का शामी कवाब तेयार होता है इसे बनाई है इसे स्टोर करके फ्रीजर में रखिए जब दिल चाहिए आप इसे यूज कर सकते हैं अब हाथ में वाइल लगा के जिस साइस का आपको बनाना इस तरह से मैंने सिल्वर फ़र ले लिया और ट्रे ले लिया है इस तरह से शेप आप कोई भी दे सकते हैं इस तरह से इस तरह से इस तरह से रख जाएंगे जितना आपको भी यूज करना और जितना स्टोर करना है उसे अलग बनाके रख लेंगे इतना मैं फ्रीज में स्टोर करूंगे इसलिए मैंने इस तरह से बना लिया है इसे टू आउर्स के लिए फ्रीजर में रखेंगे इसी तरह से रख देना है खुला कि अच्छी तरह सेट हो जाए उसके बाद जिप लॉक बैग में इसे रख देंगे इसे आइए फ्रीजर में रख देते हैं और कुछ को मैं अभी बना के फ्राइ करके दिखाऊंगे कि किस तरह से बनता है बहुत मज़े का शामी कबाब यह लगता है और बहुत असान है बना के स्टोर करके रखिए आइए इसे फ्राइ करते हैं मैंने मस्तर्ड वाइल लिया है आप चाहे तो किसी भी वाइल में फ्राइब कर सकते हैं वाइल गराम होगी है इसे डाल देंगे एक मिनट एक साइड इसीता छोड़ देंगे उसके बाद इसे तर्ण करेंगे एक साइड हो गया है इसे तर्ण करेंगे दो दो तैट से अची ताची क्रिप्पी फ्राइ होने तक इसे फ्राइ कर लेंगे जबदस सा चामी कवा बिल्कुल तयार हुआ है इसे निकाल लेते हैं कितना जबदस सा तैयार हुआ है इसी तरह से बागी बचावा शामी कवाब भी फ्राइ कर लेंगे बहुत जादा वाइल में फ्राइ करने की ज़रोत नहीं है यह हल्की वाइल में भी असी तरह से फ्राइए जाता है जाता है गाज धीमा रखेंगे मेडियम गाज से अची तरह से क्विस्ट्राइ कर लेंगे बचारो तरह वाइल इस तरह से घुमा देंगे और एक मिनिट के बाद ही इसे टर्ण करेंगे इसे अच्छी तरह से सीख लिया है कितना जबरदस सा कबाब बनके रेडी हुआ है इसे मैंने निकाल दिया क्योंकि मुझे वीडियो एंड करना था इसे आप और थोड़ा कड़ा होने दें अच्छी तरह सेट होने दें उसके बाद इस तरह से कोई भी बॉक्स लेके इस तरह से रख देना है अलग-अलग रखना है एक के उपर एक नहीं रखेंगे इस तरह से की अच्छी तरह सेट रहा है इस तरह से रख देंगे इसके उपर एक और इस तरह से रखेंगे और इसके उपर इस तरह से रखेंगे और इसके उपर इस तरह से रखते जाएंगे एक क्यूब पर एक डैरेक्ट नहीं रखना है नहीं तो चिपक जाएगा पिर निकालने में असाइन होगी फिर बॉक्स को बंद करके अच्छी तरह से फ्रीजर में रखेंगे फिर जब आपको यूज करना हो आप इसे यूज कर सकते हैं कितना जबर्दस सा चिकन का कबाब बनके बिल्कुल रेडी है लेकितना जबर्दस सा बिल्कुल सॉफ्ट और जबर्दस सिच पेची लगी हो तो प्लिस लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें और इस तरह से चिकन का शामी कबाब बनाके फ्रीज में स्टोर करें रखें क्राइब किला थैंक यूर वाचिंग